तो दोस्तों अभी की बड़ी खबर आ रही है, Gangster रोहित गोदारा ने मांगी है जयपुर में 50 करोड़ रुपए की रंगदारी, नहीं देने पर Raju theth से ज्यादा गोली मारी जाएंगी, ऐसा कुछ कहा है। चलिए आज की इस वीडियो में सब कुछ जानते हैं। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। चलिए जानते हैं। Gangster रोहित गोदारा की कारोबारी को धमकी, कहा Raju theth के 25 गोली मारी थी, तेरे 50 गोली मारूंगा, 5 करोड़ रुपए दे दे। राजस्थान में गैंगस्टरों की ओर से रंगदारी वसूलनी करने का मामला अभी भी नहीं थम रहा है। फरार आरोपी भी अब रंगदारी मांग रहा है। राजस्थान में गैंगस्टर Raju theth की हत्या के बाद अब Gangster रोहित गोदारा के नाम की दहशत फैलने लग गई है। Raju theth की हत्या के बाद Gangster रोहित गोदारा ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उसकी हत्या की जिम्मेदारी ली थी। उसके बाद अब राजधानी जयपुर के एक प्रॉपर्टी कारोबारी के पास 5 करोड़ रुपए की रंगदारी देने के लिए धमकी भरा फोन आया है। फोन करने वाले ने खुद का नाम रोहित गोदारा बताया है। पीड़ित कारोबारी ने इस संबंध में हरमाड़ा थाना में मामला दर्ज कराया है और पुलिस ने मामला दर्ज करके इस पूरे मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। कारोबारी को सुरक्षा मुहैया करा दी गई है और इस पर आगे भी विचार किया जा रहा है। पुलिस के अनुसार हरमाड़ा के मधुर नगर कॉलोनी निवासी एक प्रॉपर्टी डीलर ने इस संबंध में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। अपनी रिपोर्ट में बताया कि करीब 10 दिसंबर को करीब साढ़े छः बजे के आसपास उसके मोबाइल पर एक व्हाट्सएप कॉल आया। कॉल करने वाले ने खुद का नाम रोहित गोदारा बताया। पहचान गए क्या बीकानेर वाला बोल रहा हूं। इस पर कारोबारी ने कहा कि वह उसे नहीं जानता, लेकिन कॉल करने वाले ने 5 करोड़ रुपए की रंगदारी मांगी और कहा कि तेरी जिंदगी सलामती चाहता है तो 5 करोड़ रुपए दे देना होगा। पीड़ित की बदमाश के साथ हुई काफी देर तक गाली गलौज। जी हां दोस्तों, प्रॉपर्टी व्यवसायी ने बताया कि उसकी फोन करने के बाद काफी देर तक गाली गलौज हुई। इस पर उसने कहा कि मैं Raju theth को मारने वाला यानी कि 25 गोली मारने वाला बोल रहा हूं, तेरे को 50 गोली मारूंगा। उसके बाद फोन काट दिया। पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज करने के बाद इस पूरे मामले की जानकारी इकट्ठा करना शुरू कर दिया है और पीड़ित को ओर से मोबाइल नंबर की जांच भी शुरुआत कर दी है। तो दोस्तों Gangster रोहित गोदारा को तो आप सब लोग जानते ही होंगे। ये वही गैंगस्टर है जिसने Raju theth हत्याकांड मामले की पूरी जिम्मेदारी अपने ऊपर सोशल मीडिया पर पोस्ट करके ले ली है। उसने क्या कुछ लिखा था आप पढ़ सकते हैं, स्क्रीन पर दिख रहा होगा। और अब एक और बड़ा कांड कर दिया है इसने, जयपुर में एक व्यापारी से मांग दी है 50 करोड़ रुपए की रंगदारी। अब आगे देखते हैं कब तक गिरफ्तार हो पाता है गैंगस्टर। तो दोस्तों ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल Amazing Sanjay को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं और नीचे comment करके जरूर बताएं। Thank you so much.